दोस्तों, ये तीन पहाड़ अपनी समृद्धि का प्रदर्शन कर रहे थे। पहले वाले पहाड़ के अंदर पेट्रोल था, जो पेट्रोल में उंगली डालकर अपने चेहरे पर दो मूछें भी बना लेता है। लेकिन दूसरा पहाड़ भी कम नहीं था। उसने अपना मुँह खोला और अंदर पड़े ढेरों सोने के सिक्के उड़ाकर दिखाने लगा। यही नहीं, उसने अपने सुनहरे दांत भी चमकाए। फिर उसने अपना सोने का मुकुट निकाला और उसे अपने सिर पर रख लिया। अब इन दोनों को देखकर तीसरा पहाड़ भी आगे आया, जिसने जब अपना मुँह खोला तो गर्मा गर्म लावा उगलने लगा। लेकिन दूसरी तरफ़ एक छोटा पहाड़ भी था, जिसमें सिर्फ़ एक बीज के अलावा कुछ भी नहीं था, जिसे देखकर सभी पहाड़ उस पर ठहाके मारकर हंसने लगे। अब छोटे पहाड़ ने उन्हें समझाने की कोशिश करी, लेकिन पेट्रोलियम पहाड़ ने उसके एक लोते बीज को ऐसे फेंक दिया जैसे कि वो कोई कूड़ा हो। और फिर उन्होंने पहाड़ का मज़ाक उड़ाने की एक योजना बनाई और आसमान में जा रहे काले बादलों को पकड़ के छोटे पहाड़ के ऊपर रख दिया, जिसके तुरंत बाद ही जल्द ही पहाड़ पर बारिश होने लगी और वो भीगने लगा और दुखी होकर अपने फेंके हुए बीज को उठाया और वापस से उसे अपने शरीर में डाल लिया। अब अगले दिन उस पहाड़ के मुँह से एक पेड़ की कई शाखा निकली, जिसे देख बाकी के पहाड़ उस पर और हंसने लगे। लेकिन अगले ही पल अनगिनत बीजों ने उन तीनों पहाड़ों को ढक दिया। पता चला कि उस एक बीज से रातों रात एक विशाल पेड़ बन गया था, जिसने न केवल जानवरों को घर दिया बल्कि उनके लिए असीमित भोजन लाया, जो उन बाकी के तीनों पहाड़ों से काफ़ी ज़्यादा कीमती है।